तो शामी लॉंच करने वाला है इंडिया के अंदर मीनोट बुक के बार में जो बहुत एल्ली इंडिया में आने वाला मतलब 11 जून देट फाइन्ल हो चुक हैं लेकिन इस पता नहीं चला होगा आको तो मैं बताता हो क्या आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा और कैसा क्या लोगा के हमें में कि आपको फॉल डीटेइल की फिले बात करने वाल है तो है क्यायाइज पूरिक देखुडे करें आगदे लेकिसे रोज के आंगे करे फुर seven नागते हैं सब्सक्राइब हो ही जाता है तो चलो फिर शुरू करें तो देखो एक जारारी को आने वाला है Mi Notebook लेकिन यह होने वाला है एक rebrand वर्जन जी हाँ तो जी ब्रैंड होने वाला है यह Redmi Book 14 का तो Redmi Book 14 आपको कुछ महिनों पहले लांच वाता चाइना के अंदर उसी का इसका पैनल होने वाला है वह बहुत ही जादा अमेजिंग तो होगा और इसी का नाम आपको शामी ने दिया है होराइजन डिस्प्लेइ चो देखने में और सुनने में बहुत ही खमाल का लगता है तो 40 इंचेस का डिस्प्लेइ मतलब कॉंपक्ट डिस्प्ले हो गई तो यह लाप्टप फिर से इंस्पार होने वाला है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा निकल के आ गया है बताया रहा है 8GB के RAM होने वाली है जो DDR4 वाला RAM होगा जो बहुत ही अच्छी बात है साथ में इसमें आपको दिखने में मिले वाला है 256GB का SSD जो बहुत ही अमेजिंग बात है तो जैसे जो एपल के MacBook में बहुत ही देखने को मिलेगा ताकि आपकी productivity में बहुत ही कमाल का ये यूज हो पाए तो बात करते हैं और कुछ फीचर के पतलब इसमें आपको देखने में में वाला है NVIDIA का Graphics Card 2GB का Graphics Card जो MX250 के साथ में आने वाला है जो बहुत ही अच्छी बात है मतलब गेमिंग के हिसाब से ये अच्छा रहने वाला है वीडियो एडिटिंग बहुत ही कमाल का हो जाएगा विंड़ो 10 पर ये आउट ऑफ दबॉक्स आपको देखने में मिलेगा जो बहुत ही जादा अच्छ बहुत है जो बहुत है अच्छी बात है और इसका आपको 45 तक देखने को मिल सकता है 45-47 तक लिगिंग कुछ इस तरह के साथ में आने वाला है मी का नोट बुक जो बहुत ही अच्छा निकल की आया है डिजाइन बहुत ही कमाल का लग रहा है इस प्रेसिशन बहुत ही अच्छी वीडियो में से तना ही रखते हैं ठीक है विवेवर्स मेल के शेल करते हैं आपने आसे को है नेक्स वीडियो में थैंक्स वॉच्छेंग हाइफाइ